दीपक की रोशनी है। तो उसको संतों ने डिफरेंशिएट कर दिया, उन्होंने क्लेरिफाई कर दिया, नहीं चाहिए कुछ दिया घृत बाती, वो चीज फिजिकल नहीं है। भगवान गीता में कहते न तत्त भाषते न सूर्यो न शशांको न पावका यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धामम परममम। हे अर्जुन, मेरा एक ऐसा परम धाम है जहां सूरज की, चंद्रमा की, अग्नि की रोशनी नहीं है। रोशनी है पर इनकी रोशनी नहीं है, और जहां जीव पहुंचने के बाद लौटता नहीं है। यह भी अनुभव की चीज है। तो मेरा कहने का मकसद, हम जब धर्मशास्त्रों को पढ़ते हैं तो यह विचार करना चाहिए कि वो परम प्रकाश क्या है। अगर साइंस के आधार पर देखा जाए तो आपने देखा होगा जब एटॉमिक एक्सप्लोजन होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है और उसके अंदर चेन रिएक्शन होता है, तो उसके अंदर से प्रकाश निकलता है जब मैटर एनर्जी में ट्रांसफॉर्म होता है। जब मैटर एनर्जी से निकलेगा तो उसके अंदर से प्रकाश निकलेगा बहुत ज्यादा। जब नागासाकी हिरोशिमा में एटॉमिक बम फटा तो इतना प्रकाश निकला कि लोगों के रेटिना, आंखों के पर्दे जल गए। हम लोगों को नागासाकी जाने का मौका मिला, बेंगलोर के भी कुछ लोग गए थे। उन्होंने देखा कि रेलवे की पटड़ियां गल गई, इतनी एनर्जी निकली, पानी की टंकियां गिर गई, मुड़ गया इतनी गर्मी से। ये एनर्जी कहां से निकली? मैटर से, पदार्थ से। पदार्थ के अंदर शक्ति छुपी हुई है। तभी तो हम कहते हैं जर्रे जर्रे में है झांकी भगवान की, किसी सूझ वाली आंख ने पहचान की। ये जो एनर्जी है ये छुपी हुई है। प्रहलाद ने क्या किया? खंबे के पास आ गया। अनेक कथाकारों ने आपको कथा सुनाई होगी। प्रहलाद के अंदर अगाध विश्वास था, he had absolute faith. जब उसका विश्वास निश्चयात्मक विश्वास था, परम विश्वास था, उसने खंबे का आलिंगन किया। अब खंबे में से क्या निकले? भगवान निकले, नरसिंह रूप में निकले। नरसिंह रूप में क्यों निकले?
क्योंकि हिरण्यकश्यप को मारने के लिए उसका वरदान उसको मिला हुआ था, ना तू नर से मरेगा, ना किसी देवता से मरेगा, ना पशु से मरेगा, ना नर से मरेगा, ना पशु से मरेगा, ना ऊपर मरेगा, ना नीचे मरेगा, ना अंदर मरेगा, ना बाहर मरेगा। अर्थात उसने ऐसा वर मांगा, क्योंकि उसको कहा ब्रह्मा जी ने, मैं तुझे अमरता का वरदान नहीं दे सकता हूं, अमर नहीं कह सकता हूं, और वरदान मांग ले। तो उसने कहा भाई आदमी या तो नीचे मरता है या ऊपर मरता है, आदमी या तो अंदर मरता है या बाहर मरता है, आदमी को मारने वाला या तो पशु होता है या आदमी होता है, ना अस्त्र से मरूंगा ना शस्त्र से मरूंगा। तो उसने सारे जितने भी विकल्प थे वो सारे विकल्प रख दिए कि ये इन विकल्पों से मैं मरूं ही नहीं, और अपने को उसने अमर मान लिया कि अब मुझे कोई मौत मुझे समाप्त नहीं कर सकेगी, मुझे मार नहीं सकेगी। पर भगवान जो शक्ति है वो जब प्रकट हुई, मैनिफेस्ट हुई, तो किस रूप में हुई कि भगवान ने नरसिंह रूप धारण किया, जो आधा पशु का और आधा मनुष्य का रूप था। उसको उठा लिया, अपने जांग पर रखा, कहा ना तू नीचे है ना तू ऊपर है। दरवाजे के बीचों बीच कहा ना अंदर है ना बाहर है, और अपने नखूनों से उसका वक्षस्थल फाड़ दिया। तो वो नखून थे, अस्त्र भी नहीं थे, शस्त्र भी नहीं थे। तो कहने का मकसद यह है, थोड़ा इधर आवाज तेज करो, ये जो एक बार स्पीकर ये आवाज। तो कहने का मकसद यह है कि उस शक्ति ने राक्षस को मार दिया। ऐसे ही वो जो एनर्जी है जिसको कहा गया कि energy can neither be created nor it can be destroyed, शक्ति का जन्म नहीं होता, शक्ति का नाश नहीं होता। वो जो अविनाशी शक्ति है, जहां पहुंचने के बाद जीव लौटता नहीं है, जिसके लिए भगवान गीता में कहते हैं कि उसका ज्ञान राज विद्या कहलाता है। राज विद्या माने सारी विद्याओं की राजा। आप राजा के महल को क्या कहते हो? राजमहल। राजमहल का माने जहां राजा रहता हो, जो रूल करता है, जो शासन करता है, जहां शासक रहता हो वो राजमहल हो गया। जहां से राष्ट्रपति शासन करता हो वो राष्ट्रपति भवन हो गया। तो भगवान कहते हैं ये राजविद्या, सारी विद्याओं की राजा, जिसको प्राप्त करने के बाद भगवान जलाशय की उपमा देते हैं। जिसको बड़ा जलाशय मिल जाता है उसको छोटे जलाशयों की आवश्यकता नहीं रहती। आपने देखा होगा गांव में छोटे-छोटे जलाशय होते हैं, बड़ी समस्या होती है। एक तरफ भैंस पानी पी रही है, भैंस नहा रही है, एक तरफ आदमी बर्तन साफ कर रहे हैं, एक तरफ आदमी उसका पानी भी पी रहे हैं। पर अगर एक बड़ा जलाशय मिल जाए तो उसके अंदर सेल्फ क्लीनिंग सिस्टम पैदा हो जाता है। मच्छियां जो है पानी को साफ करती रहती हैं, और जब बड़ा जलाशय मिल जाता है तो छोटी बावड़ियों की जरूरत ही नहीं होती। ऐसे ही ज्ञान में जब राजविद्या का ज्ञान प्राप्त हो जाए, और क्या है ये अर्जुन को बताते हैं, करने में अति सुगम है। नहीं तो भक्त कहते हैं प्रभु जो बलशाली है आप तो उसके लिए हो, हम तो निर्बल हैं, गरीब हैं, ताकत नहीं है, हम कैसे कर सकेंगे, ये तो ताकतवर ही कर सकेगा। भगवान कहते हैं नहीं भाई, इसका बल से कोई मतलब नहीं है, इसका मतलब है ध्यान से, Meditation से। और Meditation कैसे होगी, इस बात को श्री महाराज जी समझाया करते थे, मन को जोड़ो। और ये हमारी समझ में नहीं आता था मन को जोड़ने की बात। आपने देखा ये लाइट जल रही है, क्यों जल रही है? तार को बिजली पावर हाउस से जोड़ा हुआ है, there is connectivity. तार अगर नहीं जुटेगा तो लाइट चली जाएगी, अंधेरा हो जाएगा। और जब अंधेरा हो जाएगा तो ना तो आपको आवाज सुनाई देगी, ना मैं दिखाई दूंगा, ना आप दिखाई दोगे। ऐसे ही अगर मन जुड़ा होगा तो भगवान का साक्षात्कार भी होगा, गुरु महाराज का भी साक्षात्कार होगा, नाद भी सुनाई देगा। और अगर मन ही नहीं जुड़ा तो डिस-, डिस्कनेक्टिविटी, डिस्कनेक्शन।
एक अमेरिकन आया था हिंदुस्तान में, एक होटल में ठहरा, तो उसने एक टैक्सी की, तो उसने कहा, टैक्सी वाले से कहा, भाई अपना नंबर दे दे, मैं जब तेरे को बुलाऊंगा तो तू आ जाना। टैक्सी वाला कहता है, सर आपको टेलीफोन बात करने की जरूरत नहीं है, आप दो मिस कॉल दे देना, मैं खड़ा हो जाऊंगा, आ जाऊंगा। तो अंग्रेज कहता भाई मिस कॉल का क्या मतलब? उसने कहा जी हम हिंदुस्तानी बात नहीं करते, हम तो मिस कॉल मारते हैं, बिना पैसा खर्च किए। देखो मैसेज पहुंच गया। तो अंग्रेज ने किताब लिखी कि मैं हिंदुस्तानियों को प्रणाम करता हूं जो बिना पैसा खर्च किए अपना मैसेज भेज देते हैं। देखो आज तो मोबाइल फोन है, राधा जी के पास क्या फोन था बताओ? राधा रानी के पास क्या फोन था? भक्त के पास क्या फोन होता है? फिर भी वो मिस कॉल करते हैं और भगवान दौड़े दौड़े सुन करके चले आते हैं। तो कहा भाव कुभाव अलख आलसों, नाम जपत मंगल दसों दिसों। भाव से, विद डिवोशन, भावना बहुत अच्छी है, भाव से, कुभाव से, अगर कुभाव से भी, आलस में भी भगवान का नाम लोगे, मिस कॉल मारोगे तो फायदा मिलेगा। मेरी मिस कॉल की बात सुनकर के माताएं बहुत प्रसन्न हो रही हैं। हमारे इलाके में हमने एक साइंस की प्रदर्शनी लगाई रामनगर में, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि उस नुमाइश के अंदर बहुत सी मुस्लिम महिला आ गई बुर्का पहने, और हमारे साइंस वैज्ञानिक से पूछने लगी ये मोबाइल काम कैसे करता है। बड़ी उनके अंदर जिज्ञासा थी कि ये मोबाइल कैसे काम करता है। तो उसने समझाया ये मोबाइल ऐसे काम करता है, सैटेलाइट के जरिए काम करता है, इसमें इस प्रकार की वेव्स निकलती हैं। तो भैया जैसे मोबाइल काम करता है वैसे तुम भी काम करो, अपने आप को जोड़ो। गलत नंबर लगाओगे तो क्या होगा? वो कहेगा जी रॉन्ग नंबर। नंबर तो सही लगाना होगा, ऐसा नहीं कुछ भी कर लो हो जाएगा। आजकल मंचों के ऊपर आसान तरीके से कहा जाता है अरे कुछ भी करो हो जाएगा। कुछ भी करो कैसे हो जाएगा? रावण ने क्या किया, क्या हो गया?
आजकल कोई कह रहा था, अजी एक बहुत बड़े कलाकार ने एक हिरन मार दिया, हिरन। उसने कहा उसने भारत का इतिहास नहीं पढ़ा, वो भारत के इतिहास को नहीं जानता था। एक राम जी ने भी हिरन को मारा था और उस हिरन के पीछे क्या हो गई, सीता जी भी चली गई। अब इसने हिरन मार दिया, पता नहीं इसका क्या क्या जाएगा। तो कहने का मतलब यह है कि भारत के अंदर भक्ति को महत्व दिया गया। बादशाह अकबर के पास किसी ने कहा, जहांपना ये जो तानसेन है ना आपका नवरत्नों में बहुत अच्छा गाता है, पर महाराज इससे भी अच्छा है तो उसके गुरुजी गाते हैं, हरिदास जी। तो बादशाह अकबर ने कहा, तानसेन हमने सुना है कि तुम्हारे गुरुजी बहुत अच्छा गाते हैं तुमसे, हम उनका भजन सुनना चाहते हैं। तो तानसेन ने कहा, जहांपना ऐसा है, वो गुरुजी को अगर सुनना है तो आपको तो वृंदावन जाना होगा, क्योंकि गुरुजी जो है।